ये बेकार की शिकायतें और बेकार का ये जो रोना है, ये बंद करो। ये परिस्थितियाँ सबके सामने एक होती हैं, हौसले सबके अलग अलग होते हैं, कोई संघर्ष करके निखर जाता है और कोई बिना संघर्ष किए बिखर जाता। वीडियो लगभग एक घंटा पचपन मिनट का हुआ है। अब कई लोग इसमें भी चू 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 करने शुरू कर देते हैं। क्यों? अबे रोज डेढ़ घंटे की क्लास होती है, पच्चीस मिनट एक्स्ट्रा लग गए। कौन सा तेरी किडनी निकाल ली दोनों, या दोनों तुम्हारा कोई जिगर निकाल लिया, ऐसा क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। कई लोग इसमें चू चू चा ची चा चू, सर इतना है, यही तो दिन होता है जो हमें बैकलॉग कवर करना होता है। अबे लल्लू, पच्चीस मिनट में सारा बैकलॉग कवर कर लेगा, पच्चीस मिनट में हैंडपंप उखाड़ के गदर मचा देगा, पच्चीस मिनट में ही। सर नोट्स भी तो लिखने होते हैं। मतलब तू ही अकेला धरती पर पैदा हुआ है जो पहली बार आईआईटी का एग्जाम दे रहा है, उसकी तैयारी कर रहा है, उसके पहले तो आज तक किसी ने की ही नहीं, ना आज के बाद कोई करेगा। एक अकेला तू ही धन्य आदमी है जो ये तैयारी कर रहा है। अरे बहुत सारे बच्चे बेटा हर साल इन्हीं मुश्किलों का सामना करते हुए आगे बढ़ के निकलते हैं। तो एक चीज जीवन में जरूर याद रखें, आप शिकायतों, आपकी शिकायतों का किसी के पास सुनने का वक्त नहीं है। आप तो सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट दो, रिजल्ट, रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच रखो, यानी कि रिजल्ट पर काम करो। आप ऐसा नहीं है कि कल को तुमने आईआईटी, तुमने एग्जाम दिया, तुम आईआईटी में फेल हो गए, तुमसे आईआईटी क्वालिफाई नहीं हुई, तो लोग ये नहीं पूछने आएंगे क्या मजबूरी थी, लोग ये नहीं पूछने आएंगे, कोई प्रेस रिपोर्टर ये नहीं आएगा माइक लेके तेरे मुंह के पास रखे, हाँ सर आप सिलेक्ट क्यों नहीं हुए, आ, सर आ, क्या करें सर, बहुत मुश्किल थी, बहुत क्लास नोट्स बनाने बहुत टाइम लगता था, फिर बैकलॉग बहुत हो गया था, इस कारण से हम सिलेक्ट नहीं हो पाए। तेरी असफलता की कहानी कोई नहीं सुनने आएगा। लोग सिर्फ एक ही बात सुनने आएंगे, किसके पास जाएंगे? जो सफल हुआ होगा, उससे माइक मुंह पर लगाकर, उसके मुंह पर लगाकर पूछेंगे कि आप सिलेक्ट कैसे हो, अपनी सफलता की कहानी सुनाएं। तो असफल इंसान से आगे कोई नहीं पूछता तेरी असफलता का कारण क्या था, सिर्फ सफल इंसान से पूछा जाता है कि आपने सफलता प्राप्त कैसे की। इसलिए, इसलिए ये बेकार की शिकायतें और बेकार का ये जो रोना है, ये बंद करो, ये बंद करो। जैसी जैसी की जैसी परिस्थितियां तुम्हारे सामने है, ऐसी हर किसी के सामने है। याद है मैंने बताया था क्या कि परिस्थितियां सबके सामने एक होती हैं, हौसले सबके अलग अलग होते हैं, कोई संघर्ष करके निखर जाता है और कोई बिना संघर्ष किए बिखर जाता है। तो आपको निखरना है कि बिखरना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है।